एक जो जुनून होता है जिनको आर्मी में जाना है, तो एक तो बारहवीं पर एनडीए की परीक्षा होती है, आप एनडीए के माध्यम से जा सकते हैं। और बारहवीं के बाद अगर आप ऑफिसर बन के आर्मी में एंट्री लेना चाहते हैं तो आप cds के थ्रू जा सकते हैं। cds परीक्षा की दो तीन बातें हम आपको बता दें तो cds में जो है तीन डिपार्टमेंट होते हैं। आईएमए होता है, Indian military academy, air force होता है आपको, ठीक है, और जो है आपका ओटीए होता है, ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकादमी। लड़कियां जो है वो सिर्फ इसमें अप्लाई कर सकती हैं। और सबसे मजे की बात आपको बताएं, एक और शायद नेवी भी होगा पता नहीं, ओटीए जो है, ओटीए में आपको मैथ नहीं पूछा जाता है, आपका पेपर सिर्फ जीएस और इंग्लिश का होता है। तो लड़कियों के लिए अभी ऑफिसर्स ट्रेनिंग अकादमी यहाँ पर जो है इसकी परीक्षा आप दे सकते हो और यहाँ पर सिर्फ इंग्लिश और जीएस के थ्रू आप सिलेक्शन ले सकते हो। जो एग्जाम कंडक्ट करवाता है वो यूपीएससी करवाता है, ठीक है। और यहाँ पर जो है शादीशुदा लोगों की कोई आवश्यकता नहीं है। तो कोई मेरा भाई अगर शादीशुदा हो और वो cds के बारे में सोच रहा हो तो मत सोचना, शादीशुदा लोग फॉर्म नहीं भर सकते हैं, ठीक है। और इसकी एज भी काफ़ी कम होती है, 24 या 25 के बाद भी आप फॉर्म को नहीं भर सकते हैं। तो ज़्यादा उम्र वाले बिल्कुल इस पर नज़रें ना दें, ठीक है। कम उम्र वाले बच्चे जो हैं इस पे अप्लाई कर सकते हैं। कंबाइंड डिफेंस सर्विस, अगर आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, अन्यथा अगर आपका ग्रेजुएशन नहीं है, एकदम फ्रेशर बच्चे हैं, ट्वेल्थ पास किया है, तो आप जो है वो एनडीए की परीक्षा ज़रूर दीजिए। नेशनल डिफेंस अकादमी, जिसका बहुत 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 डेकोरेटेड जॉब होती है एनडीए की, ठीक है। कोई ऐसा स्टूडेंट जो आपको आर्मी की प्रिपरेशन कर रहा हो ना और अच्छी पोस्ट की कर रहा हो, ये मैं सिपाही की बहाली की बात नहीं कर रहा हूँ जिसमें आपको पंद्रह किलोमीटर या 20 किलोमीटर की रेस लगानी होती है, ऐसी कोई बहाली की बात नहीं है। ये एक ऑफिसर्स की ट्रेनिंग है, यहाँ पे आपको एक मेस मिलता है, बहुत फ़ायदे हैं। आप सोचते हैं कि आर्मी में सिर्फ जंग लड़ना होता है, ऐसी नहीं है। बहुत ऐसे डिपार्टमेंट होती हैं जो फील्ड पे जाती ही नहीं, जो ग्राउंड वर्क करते हैं, और वो आपको एक काफ़ी motivation देता है। आर्मी के लोगों को तो शायद कैंटीन कार्ड भी मिलता है, ठीक है। मतलब जो सामान आप मार्केट में सौ रुपये में लेके आओगे वो अगर वहाँ के कैंटीन से ख़रीदते हैं तो आपको चालीस या पचास रुपए का पड़ता है। चाहे वो आपका मोबाइल हो गया, चाहे वो आपका बाइक हो गया, आपकी राशन की जितनी भी सामान हो गई। तो हमारी गवर्नमेंट का ये एक अच्छा पहल होता है, ये आर्मी को इतना प्रिविलेज मिलता है, ठीक है। और सबसे बड़ी बात होती है ना कि जो आपका जीने का तरीका होता है, देखो इंसान क्यों, आप नौकरी के लिए क्यों मर रहे हो, आप काम क्यों तरस रहे हो कि आपको एक जॉब मिले, क्यों? अल्टीमेट जो है ना सारी की सारी जो इच्छा है ये पेट की है। अगर किसी को भूख ना लगे तो कोई काम ही नहीं करेगा। भूख लगती है तो काम के लिए ढूंढते हैं, काम के लिए जो है अलग अलग तरीके की नौकरी हम ढूंढते हैं, ये मिल जाए वो मिल जाए, ठीक है। लेकिन अपार्ट फ्रॉम that अगर किसी को पैसे के अलावा अगर कोई ज़िंदगी चाहिए तो आर्मी जो होती है बहुत शानदार जॉब होती है। वो एक लाइफ स्टाइल देती है आपको, एक जीने का माहौल देती है कि हाँ हम इस तरीके से रहो। आप बड़े बड़े ऑफिसर से मिलते हो, मीटिंग होती है, ठीक है, थोड़े सपने देखते हो, you should be bold enough, you should be brave enough to talk to anyone. बात करो तो सामने वाले की जो है हालत ख़राब हो जाए, ठीक है, तो यार एक बहुत मज़ा आता है।
ठीक है, तो आप उसकी तैयारी कर सकते हो। सपने देखो, उन सपने को पूरा करो, उस सपने के लिए मेहनत करो, ये बहुत बड़ी बात है। ठीक है, और ये आप लोग कर सकते हो, मुझे पता है। नया उम्र है आप लोगों का, आप लोगों में वो जुनून है, चंद किताबें हैं जो पढ़नी है, हौसला है, पूरी ज़िंदगी पड़ी है अपने आप को संवारने के लिए, तो वो करना है आप लोगों को, बैठना नहीं है, पीछे नहीं हटना है, रुकना नहीं है।